नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। महाराष्ट्र की सियासत हर दिन एक नया मोड़ ले रही है और जब से यहाँ पर अजित पवार जो है महाराष्ट्र के नए डिप्टी सीएम बने हैं, तब से बवाल मचता हुआ नजर आ रहा है। और अब अजित पवार लगातार अपने चाचा sharad pawar से मुलाकात करते हुए नजर आते हैं। कई बार वो मुलाकात कर चुके हैं। हालांकि जब से उन्होंने बगावती सुर अपनाया है तब से कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा था कि जो जिस तरीके से अजित पवार ने यहाँ पर sharad pawar को धोखा दिया है, पहले ये भी कहा जा रहा था कि sharad pawar के रहते हुए यहाँ पर जो है उनके कहने पर ही ajeetpawar ने ये कदम उठाया है। लेकिन अब जहाँ तक sharad pawar से ajeetpawar मुलाकात कर रहे हैं, आ, डिप्टी सीएम बनने के बाद वो उनके पैर छूते हुए नजर आए थे, sharad pawar के पास उनसे मुलाकात करने के लिए गए थे। तो ऐसे में महाराष्ट्र की सियासत में नई अटकलें अब ये लगाई जा रही हैं कि sharad pawar क्या भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने वाले हैं, क्योंकि लगातार यहाँ पर जो है ये बात कही जा रही है कि sharad pawar और अजित पवार दोनों ने मिलकर यहाँ पर ये रणनीति अपनाई है, ये षड्यंत्र किया है। लेकिन महाराष्ट्र की सियासत में लगातार उठापटक जो देखने को मिल रही है, इन सब के बीच में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की कुर्सी खतरे में है। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को अपना इस्तीफा यहाँ पर सौंपना पड़ेगा। अगर एकनाथ शिंदे जो है यहाँ पर बड़ी जो है उनकी जो सबूत है वो यहाँ पर मिलते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर अजित पवार और sharad pawar अगर साथ में आ गए, यहाँ पर अजित पवार ये भी दावा करते हुए नजर आए कि वो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, तो ऐसे में विधायकों की जो संख्या है वो भी उनके पास ज़्यादा है। और ये दावा जो किया जा रहा है एकनाथ शिंदे को लेकर के कि अब उनको राज्यपाल के को इस्तीफा यहाँ पर सौंपना पड़ेगा, तो साफ तौर पर महाराष्ट्र की सियासत में एक बड़ी हलचल इस वक्त देखने को मिल रही है। और क्या sharad pawar और यहाँ पर जो है अजित पवार दोनों मिलकर एक नया कदम उठाने वाले हैं, महाराष्ट्र की सियासत में बड़ा यहाँ पर सियासी भूचाल देखने को मिलेगा, ये लगातार सवाल बना हुआ है। बहरहाल महाराष्ट्र की सियासत को लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।